दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी व्यक्ति संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी को online Adda for study channel के माध्यम से दी जाती है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर YOGI सरकार के माध्यम से एक बड़े आदेश को लेकर, जहां पे कहीं ना कहीं छात्रों के जो होश हैं वो उठ सकते हैं, उसकी वजह क्या है वो भी मैं आप सभी को बताने वाला हूं। साथ ही अगर बात की जाए आरक्षण को लेकर सुप्रीम कोर्ट के फाइनल फैसले के बारे में, एक लाख पैंतालीस हज़ार नई सरकारी नौकरियों के बारे में, एक लाख पैंतालीस हज़ार भर्ती कहाँ पे देखने के लिए मिलेंगी। साथ ही अगर बात की जाए CTET एग्जाम के बारे में, एक एक करके सारी जानकारी हम कवर करते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जानकारी आप सभी को online Adda for study channel के माध्यम से रियल ऑथेंटिक सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले हम बात करेंगे CTET की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की हैं। अगर आप भी CTET के अंदर 130 प्लस नंबर लेना चाहते हैं तो आप अभी से अपनी प्रिपरेशन शुरू करें चक्षु की बेस्ट बुक के साथ, जिसमें आप सभी को 2800 से ज़्यादा बहुविकल्पी क्वेश्चन देखने के लिए मिलते हैं व्याख्यात्मक हल के साथ में। 2011 से लेकर 2022 के सभी प्रश्नों का अभ्यास और अध्यायवार संकलन भी आपको देखने के लिए मिलता है। नए पाठ्यक्रम पर आधारित आपको जो पुस्तक है वो देखने के लिए मिलेगी। ये बुक आप सभी की थ्री इन वन पैटर्न पर निर्धारित की गई है, जैसे कि इंपॉर्टेंट टेबल और फैक्ट्स भी आपको देखने के लिए मिलते हैं। आपका पाठ्यक्रम होता है संपूर्ण थ्योरी के साथ में और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ भी। आप चाहे पेपर वन की तैयारी करें या पेपर टू की, दोनों के लिए जो बुक है वो अवेलेबल हैं। इसके साथ ही आप सभी को देखने के लिए मिलती हैं CTET की प्रैक्टिस सेट भी आप सभी की आती है, साथ ही STUDY GUIDE भी आती है, जिससे आप अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हैं। इन बुक्स को अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो अमेजोन या फ्लिपकार्ट से ले सकते हैं या फिर अपने नज़दीकी स्टोर से, सभी जगह अवेलेबल हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है हाल ही में सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से एक बड़े फैसले के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि आरक्षण को लेकर अलग अलग विवाद सुप्रीम कोर्ट के अंदर जाते रहते हैं। अब इन सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से ही इन मुद्दों को लेकर जो अपना अंतिम फैसला है वो सुनाया जाएगा। और आरक्षण से संबंधित जब भी किसी मुद्दे को लेकर फैसला सुनाया जाता है वो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, खासकर सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से, क्योंकि वो कहीं ना कहीं आरक्षण के लिए एक नया नियम बन जाता है। इसी क्रम में अगर बात की जाए, हाल ही में केंद्र सरकार के माध्यम से ईडब्ल्यूएस कोटे के आरक्षण को इंट्रोड्यूस किया गया था, जिसको लागू कर दिया गया। फिर उसके बाद के एक बार फिर से संविधान पीठ के अंदर मामला गया, जहां पर याचिका दाखिल करके ईडब्ल्यूएस आरक्षण को खत्म करने की जो मांग है वो की गई थी। यह आरक्षण 10% आप सभी को देखने के लिए मिलता है आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के अभ्यर्थियों को, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि इसको लेकर आरोप लगे कि 50% से ज़्यादा आरक्षण दिया जा रहा है। इससे अनरिजर्व जो कैटेगरी में अभ्यर्थी आते हैं, चाहे वो ओबीसी वाले अभ्यर्थी हैं, नॉन क्रीमी लेयर, या फिर इसके अलावा जो भी अभ्यर्थी आते हैं उनका नुकसान हो रहा है, ऐसी दलीलें रखी गई थी, ठीक है। अब उन तमाम दलीलों के बाद से सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला सुनाएगी। लिखा हुआ है कि ईडब्ल्यूएस कोटे पर कल जारी किया जाएगा फैसला। उच्चतम न्यायालय में नौकरी की शिक्षा में आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के दस फीसदी आरक्षण की वैधता को चुनौती देने वाली जनहित याचिकाओं में सोमवार को सुनवाई, मतलब सोमवार को जो फैसला है वो सुनाया जाएगा।
मुख्य न्यायाधीश यू यू ललित, इसके अलावा दिनेश माहेश्वरी, इसके अलावा न्यायमूर्ति एस रविंद्र भट्ट, न्यायमूर्ति बेला एम त्रिवेदी, इसके अलावा न्यायमूर्ति जे बी पारदीवाला की संविधान पीठ के अंदर ईडब्ल्यूएस कोटे को लेकर अपना जो फैसला है वो सुनाने वाली है। नीचे लिखा हुआ है कि ईडब्ल्यूएस कोटे को आरक्षण प्रदान करने वाली 103वें संविधान संशोधन की वैधता को चुनौती दी गई है। मुख्य न्यायाधीश के माध्यम से इसको लेकर कहीं ना कहीं सुनवाई के बाद में 27 सितंबर को अपना फैसला रिजर्व कर लिया गया था। शीर्ष अदालत की वेबसाइट पर इसको लेकर यहाँ से जो कॉज लिस्ट है वो जारी कर दी गई है, जिसके अंदर जानकारी दी गई है कि ईडब्ल्यूएस से संबंधित जो फैसला होगा वो आप सभी को कल सुनाया जाएगा। सर्वोच्च अदालत के समक्ष केंद्र सरकार ने दावा किया है कि 10 फीसदी ईडब्ल्यूएस आरक्षण अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, एस सी, एस टी, अन्य पिछड़ी जातियां, ओबीसी और सामान्य श्रेणी के तहत 50 फीसदी आरक्षण में नहीं आता है, ऐसा भी दावा किया गया है। अब फाइनल फैसला क्या होगा इसकी जानकारी तो कल आप सभी को देखने के लिए मिलेगी, लेकिन अगर बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, बाकी इस आरक्षण को लेकर आपकी राय क्या है कमेंट करके अवश्य बताएं। हम बात कर लेते हैं नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर। दोस्तों, नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के बारे में हाल ही में आप सभी ने देखा था कि छात्रों के माध्यम से ट्विटर पर मांग की गई थी। अभ्यर्थियों ने 2 लाख से ज़्यादा ट्वीट कर दिए थे, 2 लाख से ज़्यादा। फिर उसके बाद अगले दिन ट्वीट देखने के लिए मिले तो 1,59,000 से ज़्यादा ट्वीट हुए, ठीक है। फिर उसके बाद में योगी सरकार के माध्यम से बताया गया कि 2024 से पहले नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी किया जाएगा। इसको लेकर अभ्यर्थी हैप्पी तो हुए, लेकिन अभ्यर्थी भी समझ चुके हैं पिछले 4 सालों में कई बार शिक्षक भर्ती की घोषणाएं तो हुई हैं, लेकिन विज्ञापन जारी नहीं हुआ। जैसे कि पिछले चुनाव के समय पर 17,000 शिक्षक भर्ती को लेकर कहा तो गया था, लेकिन उस भर्ती का आज तक विज्ञापन जारी नहीं हुआ और उसको भी 1 साल हो चुका है। इसी क्रम में छात्रों के माध्यम से रोज नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर ट्विटर बार की मांग की जा रही थी। सोशल मीडिया पर अभ्यर्थी धरना प्रदर्शन और भी तमाम अलग अलग मुद्दों को लेकर विचार कर रहे थे, लेकिन उससे पहले योगी सरकार के माध्यम से एक बड़ा आदेश जारी कर दिया गया, जो कि कहीं ना कहीं उन छात्रों के लिए घातक होगा जो काफ़ी लंबे समय से नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती की मांग कर रहे हैं या फिर धरना प्रदर्शन करने के लिए विचार कर रहे हैं। क्योंकि नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के लिए लगातार सरकार के सामने ट्विटर वार करने पड़ते हैं, फिर जाकर सरकार के सामने धरना प्रदर्शन अभ्यर्थी करते हैं, कभी विधानसभा का घेराव करते हैं, तब जाकर सरकार के माध्यम से शिक्षक भर्ती को लेकर जानकारियां दी जाती हैं। उसी को लेकर बहुत सारे अभ्यर्थियों के माध्यम से रणनीति बनाई जा रही थी कि नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी करवाने के लिए अलग अलग प्रयास करेंगे। लेकिन उससे पहले आज भी छात्रों ने एक ट्विटर वार करने के लिए घोषणा की थी। सुबह के समाचार पत्रों में आपको जानकारी देखने के लिए मिलती है, लिखा हुआ है कि सरकार पर बेसिक शिक्षा विभाग के खिलाफ अफवाह फैलाने की शिकायत को लेकर यहाँ से जो कार्रवाई है वो की गई है। आपको नीचे देखने के लिए मिलेगा कि राज्य परियोजना के अपर निदेशक ने एक युवक पर सोशल मीडिया में बेसिक शिक्षा विभाग के प्रदेश की योगी सरकार के विरुद्ध भ्रामक प्रचार करने को लेकर आरोप लगाया है।
इस संबंध में उन्होंने उस युवक के खिलाफ कार्रवाई के लिए विभाग की तरफ से पुलिस अधीक्षक, इसके अलावा साइबर सेल के पत्र लिखा है। अपर परियोजना निदेशक रोहित त्रिपाठी ने पत्र में बताया है कि खुद को डीएलएड बीटीसी संघ का प्रदेश अध्यक्ष बताने वाला रजत सिंह का यहाँ पर जो नाम है वो लिखा हुआ है। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ये वही रजत सिंह है जिनके माध्यम से पिछले समय चुनाव के चुनाव का जब समय चल रहा था, जो आपकी आचार संहिता लगने वाली थी, लगातार अभ्यर्थी ने अनवरत धरना प्रदर्शन दिया था। कड़ाके की ठंड के अंदर बैठकर सतानवे हज़ार नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर मांग की थी। एक बार फिर से अभ्यर्थियों के माध्यम से नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती विज्ञापन जारी करने के लिए मांग की जा रही थी। अब ऐसे में अभ्यर्थी करें तो करें क्या, धरना प्रदर्शन करें तो सरकार के माध्यम से कार्रवाई कर दी जाती है, ट्विटर के माध्यम से मांग करें तो सरकार कुछ नहीं बताती है। अब कहीं ना कहीं नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के लिए छात्रों के साथ कहीं ना कहीं मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। यहाँ पे आप सभी के सामने लिखा हुआ है कि डीएलएड बीटीसी संघ का प्रदेश अध्यक्ष बताने वाला रजत सिंह के खिलाफ लगभग छः महीने से योजनाबद्ध ढंग से योगी सरकार के खिलाफ, बेसिक शिक्षा विभाग के खिलाफ सोशल मीडिया पर दुष्प्रचार की छवि धूमिल करने का प्रयास किया जा रहा है। उसके कृत्य और युवाओं को पथ भ्रमित करते हुए आंदोलन के लिए भड़का रहा है। उसके इस दुष्प्रचार से सूबे में अराजकता व कानून व्यवस्था बिगड़ने की आशंका है। इसी क्रम में उन्होंने पुलिस अधीक्षक साइबर सेल से आरोपी के विरुद्ध आईटी एक्ट आईपीसी के तहत कार्रवाई करने को लेकर पत्र लिखा हुआ है। तो ऐसे में नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती की मांग करने वाले अभ्यर्थियों के लिए सरकार के माध्यम से एक आदेश जारी कर दिया गया है कि भाई जो भी शिक्षक भर्तियों को लेकर या फिर अगर बात की सरकार के खिलाफ या फिर बेसिक शिक्षा विभाग की भर्तियों के खिलाफ यहाँ पे कहीं ना कहीं अपनी जो बात है वो रखें सोशल मीडिया पर, या फिर इस मुद्दे को लेकर अपनी अपनी राय यहाँ पे दे रहे हैं, या अगर भर्तियों को लेकर प्रदर्शन वगैरह या फिर छात्रों के साथ मिलकर रणनीति तैयार करें तो उनके खिलाफ यहाँ से अब कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। समस्या ये है कि सरकार नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन पिछले चार साल में जारी नहीं कर रही है। उसी को लेकर अभ्यर्थी आज भी एक ट्विटर वार करने वाले हैं, जिसके बारे में जानकारी मैंने आप सभी को बताई थी, यूपी बॉन्ड प्राइमरी वैकेंसी। अब इसको लेकर अभ्यर्थी कहीं ना कहीं और भी ज़्यादा यहाँ से परेशान अपने आप को महसूस करेंगे कि एक तरफ सरकार के माध्यम से कार्रवाई की जा रही है तो वहीं दूसरी तरफ यहाँ पर लिखा हुआ है ट्विटर वार के बारे में। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि आप लोग अपने मुद्दे को अपने प्यार से समझाने का प्रयास करें कि आप पिछले साल, पिछले चार सालों से किस प्रकार नई भर्तियों का इंतजार कर रहे हैं और सरकार कहीं ना कहीं भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं कर रही है। इससे कहीं ना कहीं लगातार तमाम अभ्यर्थियों का जो हौसला है वो टूटता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ट्वीट करके सरकार तक अपनी बात अवश्य पहुँचाएँ। भले ही सरकार के माध्यम से प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर अब छात्रों के ऊपर कार्रवाई करना शुरू कर दी गई है, इसके बारे में आप क्या समझते हैं कमेंट करके अवश्य बताएँ। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है एक लाख पैंतालीस हज़ार नौकरियों के बारे में, जिसकी जानकारी यहाँ पे मंत्री जी के माध्यम से दी गई है। किन विभागों में भर्ती देखने के लिए मिलेंगी वो भी लिखा हुआ है। रेलवे जल्द एक लाख पैंतालीस हज़ार नौकरियाँ देने वाला है, ऐसा कहना है वैष्णव जी के माध्यम से। इनका पूरा नाम है अश्विनी वैष्णव।
जिनके बारे में आप जानते हैं कि रेल और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री हैं, उनकी तरफ से बताया गया कि आठ वर्षों में तीन दशमलव चार पाँच लाख लोगों को रोजगार दिया है। हाल ही में हुई रेलवे भर्ती परीक्षा संपन्न हुई थी, लगभग एक दो हफ्ते के अंदर एक लाख पैंतालीस हज़ार लोगों को नौकरी दी जाएगी। परीक्षा के लिए अगर बात की जाए एक करोड़ से ज़्यादा आवेदन आए थे। रेल मंत्री शनिवार को बी एच यू कृषि शताब्दी प्रेक्षागृह आयोजित थिंक इंडिया के चौथे राष्ट्रीय अधिवेशन को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि नई तकनीकी के साथ साथ भारत तेजी से आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके साथ ही उन्होंने यहाँ पे बताया कि आगामी समय के अंदर एक लाख से ज़्यादा एक लाख पैंतालीस हज़ार जो नौकरियाँ वो देखने के लिए मिलेंगी, जिनको रेलवे के अंदर दिया जाएगा। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है CTET एग्जाम को लेकर। CTET के एग्जाम के बारे में लगातार अभ्यर्थियों के माध्यम से कई सवाल देखने के लिए मिल रहे थे कि क्या CTET के अंदर नेगेटिव मार्किंग देखने के लिए मिलेगी। तो CTET 2022 के अंदर इस प्रकार का कोई भी प्रावधान सीबीएसई के माध्यम से नहीं किया गया है और ना ही टीईटी एग्जाम के अंदर नेगेटिव मार्किंग आपको देखने के लिए मिलती है। आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को अटैम्प्ट कर कर ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ला सकते हैं, लेकिन आप जानते हैं कि आपको परीक्षा में ज़्यादा समय नहीं मिलेगा। पहले कोशिश उन्हीं पर क्वेश्चंस पे करें जो आप सभी को आते हैं, बाद में अगर समय बचे तो सभी क्वेश्चन को लेकर आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। CTET 2022 में कोई नेगेटिव मार्किंग आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी। फ्लैश वीडियो के माध्यम से इतना ही।